Hello Friends, कैसे हैं आप सब? मेरे ख्याल से आप लोगों ने क्वेश्चन ट्राई किया होगा और बन भी गया होगा, तो एक बार चेक कर लीजिए कि आपका <clears throat> सोल्यूशन सही है या नहीं है। तो पहला हमारा स्टेप रहता है कि हम ये जो भी इनपुट और आई आउटपुट जीएसटी हैं उनको हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये आईजीएसटी, यहाँ पे सीजीएसटी और यहाँ पे एसजीएसटी, ठीक है। आईजीएसटी, सीजीएसटी एंड एसजीएसटी, ठीक है। अभी क्या करना है, ये हम यहाँ पे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, four lakh, sorry two lakh and two lakh, ठीक है। यहाँ पे four lakh, one lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand, सबसे ठीक है। ये फॉर्मेट में पुट करने के बाद वैल्यूज सबसे पहला स्टेप रहेगा, we have to compare input IGST with output IGST. अगर, अगर, अगर ध्यान से सुनिएगा, मैं फिर से सारी चीज़ों को यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ। यदि हमारा इनपुट आईजीएसटी आउटपुट आईजीएसटी से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, हम अपने इनपुट आईजीएसटी का यूज़ करेंगे आउटपुट आईजीएसटी के सेटलमेंट के लिए, ठीक है। उसको सेटल करने के बाद हमारे पास ऑब्वियस सी बात है और अमाउंट बचेगा, तो हम क्या करेंगे, आउटपुट सीजीएसटी का सेटलमेंट करेंगे। उसके बाद भी यदि बचता है तो आउटपुट एसजीएसटी का सेटलमेंट करेंगे विथ इनपुट आईजीएसटी, ठीक है ना। फिर उसके बाद भी आ, यदि मान लो कि आ, हमारा जो इनपुट आईजीएसटी है वो आउटपुट आईजीएसटी, आउटपुट आईजीएसटी को क्लियर करने के बाद बचा और फिर हमने आउटपुट सीजीएसटी भी क्लियर किया मगर आउटपुट सीजीएसटी पूरा नहीं हुआ, तो अब ये जो बचा हुआ आउटपुट सीजीएसटी है वो आप इनपुट सीजीएसटी की हेल्प से कर सकते हैं। जो आपका आउटपुट एसजीएसटी है वो इनपुट एसजीएसटी की मदद से सेटल कर सकते हैं। ये तो हो गया जो हमने पहला केस देखा था। अब आते हैं सेकेंड केस पे। सेकेंड केस कहता है कि यदि आपका आउटपुट आईजीएसटी इनपुट आईजीएसटी से ज़्यादा है तो क्या करेंगे।
तो हमें क्या करना है, हम इनपुट आईजीएसटी का यूज़ करेंगे, जितना भी आउटपुट आईजीएसटी हो सकता है सेटल वो कर देंगे। हमारा जो इनपुट सीजीएसटी है उसका यूज़ करेंगे आउटपुट सीजीएसटी के सेटलमेंट के लिए। जितना भी हमारा इनपुट एसजीएसटी है उसका भी यूज़ करेंगे आउटपुट एसजीएसटी को सेटल करने के लिए। बराबर हो गया। अब आपका अभी भी आउटपुट आईजीएसटी बचा होगा और ये जो आउटपुट आईजीएसटी है इसको सेटल करने के लिए आप इनपुट सीजीएसटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद भी यदि नहीं क्लियर होता है तो इनपुट एसजीएसटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये पूरी गाथा आप चाहें तो दोबारा सुन सकते हैं, जब रिवीजन करना होगा तो भी आप इस गाथा को सुनेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पे आ जाता हूँ मैं, ये दो लाख पचास हज़ार का इस्तेमाल करेंगे हम ये लायबिलिटी को सेटल करने के लिए। ऑब्वियस सी बात है पूरा नहीं होगा, है ना। यहाँ पे भी ये दो लाख का इस्तेमाल, ये एक लाख पचास हज़ार ये सेटल कर दिया, ख़त्म हो गई। हाँ, ये भी एक लाख पचास हज़ार ये भी ख़त्म हो गया। ठीक है, अब इस तरफ भी मैं रिकॉर्ड कर देता हूँ। हमारे पास ये दो लाख पचास हज़ार था जो कि ख़त्म हो गया। इसने अपने प्राण दे दिए, किस चीज़ के लिए दे दिए? आउटपुट आईजीएसटी को सेटल करने के लिए। ठीक है, इसने एक लाख पचास हज़ार दे दिए फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, तो ये फिफ्टी थाउजेंड हमारे पास अभी भी ये बैलेंस है। ठीक है, अब ये बैलेंस है और यहाँ पे आ जाओ तो ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड भी ख़त्म हो गया, बचा कितना? ये फिफ्टी थाउजेंड। तो ये फिफ्टी थाउजेंड भी आपका बैलेंस है। तो फिफ्टी थाउजेंड ये, फिफ्टी थाउजेंड ये, तो ये भी आपका एसेट है और ये भी आपका एसेट है, है ना, अभी बचा हुआ है। अभी ध्यान देना, अब आपके पास अभी भी ये आउटपुट आईजीएसटी नाम की लायबिलिटी है। हमने क्या किया, पहले इनपुट आईजीएसटी का इस्तेमाल किया इसको ख़त्म करने के लिए, मगर ये फिर भी ख़त्म नहीं हुआ। तो उसके बाद हमारे पास बचता है इनपुट सीजीएसटी। तो इनपुट सीजीएसटी हम लगा देंगे, ये लो इनपुट इनपुट सीजीएसटी लगा दिया। ठीक है, उसके बाद बचा कितना, वन लाख, एक लाख बचा। अब हमारे पास ये फिफ्टी थाउजेंड है, ये फिफ्टी थाउजेंड भी हमने लगा दिया, फिर बचा कितना, फिफ्टी थाउजेंड। तो ये हमने लगा दिया इनपुट एस जी एस टी। ठीक है, तो ये आपका फिफ्टी थाउजेंड भी ख़त्म हो गया। किसके लिए? ये ख़त्म हो गया आउटपुट आईजीएसटी के लिए, और ये फिफ्टी थाउजेंड भी ख़त्म हो गया आउटपुट आईजीएसटी के लिए। ठीक है, ये ख़त्म है, ये भी ख़त्म है। तो अब आपके पास जो बैलेंस बचता है ना वो कौन सा बचेगा, केवल और केवल ये फिफ्टी थाउजेंड बैलेंस बचा विच इज द लायबिलिटी। ठीक है, समझ में आया किस तरीके से करना है। This is the simple process which we have to follow. एक बार मैं कहूँगा फिर से आप सारे के सारे जो lectures हैं इसको लेकर, सेट ऑफ को लेकर, उसको देखिए, प्रैक्टिस कीजिए। चार क्वेश्चंस हैं, सफिशिएंट है आपकी प्रैक्टिस के लिए, मेरे को नहीं लगता कहीं भी कोई दिक्कत आपको आएगी। चलो बाय बाय।